दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों उत्तर प्रदेश से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के तथ्यात्मक अध्ययन के अंतर्गत इस वीडियो में आप पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां, झीलें और बांधों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और जानकारी। साथ ही इस वीडियो में आप उत्तर प्रदेश के प्रमुख रामसर आर्द्रभूमि स्थलों के बारे में भी जानेंगे। ये वीडियो आपके आगामी आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के उत्तर प्रदेश राज्य विशेष अध्ययन से संबंधित प्रश्नों के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां, झीलें और बांध से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। दोस्तों नदियों के उद्गम स्रोत के आधार पर उत्तर प्रदेश की नदियों को तीन भागों में बांटा जा सकता है। हिमालय से निकलने वाली नदियां, गंगा के मैदान से निकलने वाली नदियां और प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियां। देखिए, हिमालय पर्वत से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियों में गंगा, यमुना, काली या शारदा नदी, रामगंगा, घाघरा, गंडक और राप्ती हैं। उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग से निकलने वाली प्रमुख नदियों में गोमती, वरुणा, पांडो, सई और ईशन हैं। प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियों में चंबल, बेतवा, केन, सोन, टोंस, कन्हार और रिहंद नदी है। आइए गंगा नदी के बारे में थोड़ा विस्तार से जानते हैं। देखिए, गंगा नदी दोस्तों आप जान लीजिए ये उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नदी है गंगा नदी, और ये उत्तर प्रदेश में गंगा नदी 1450 किलोमीटर लंबा मार्ग तय करती है। गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदियों में रामगंगा, घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कोशी और यमुना हैं। उत्तरी किनारे से मिलने वाली सहायक नदियां रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोशी और बागमती तथा दक्षिणी किनारे से मिलने वाली सहायक नदियां यमुना, टोंस और सोन हैं। दोस्तों गंगा नदी यमुना और पौराणिक सरस्वती नदी से प्रयाग में मिलती है, यानी गंगा नदी यमुना और पौराणिक सरस्वती नदी का जो मिलन होता है वो प्रयागराज में होता है। गंगा नदी का उद्गम गोमुख गंगोत्री हिमनद से होता है और आप जान लीजिए उद्गम स्थान पर गंगा की मुख्य धारा को भागीरथी के नाम से जाना जाता है। भागीरथी और अलकनंदा नदी की संयुक्त धारा गंगा नदी है। इन दोनों नदियों का संगम जो है देवप्रयाग उत्तराखंड में होता है। दोस्तों इसके अलावा देखिए धौली गंगा नदी अलकनंदा नदी से विष्णुप्रयाग में मिलती है। मंदाकिनी नदी रुद्रप्रयाग में अलकनंदा नदी से मिलती है। हरिद्वार से गंगा नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है और बिजनौर जनपद से गंगा नदी उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। गंगा नदी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल राज्यों से होकर बहती है। कन्नौज के निकट गंगा नदी से रामगंगा नदी मिलती है और गंगा नदी बांग्लादेश में बंगाल की खाड़ी से मिलती है।
दोस्तों, गंगा नदी के किनारे उत्तर प्रदेश के प्रमुख नगरों में फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर कानपुर, इसके अलावा प्रयागराज, मिर्जापुर, वाराणसी, गाजीपुर और गढ़मुक्तेश्वर हैं। इसके अलावा कानपुर गंगा नदी के दाएँ किनारे पर और वाराणसी बाएँ किनारे पर स्थित है। आइए एक चार्ट के माध्यम से उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ, उनके उद्गम के बारे में जानते हैं, उसके बाद फिर महत्वपूर्ण नदियों के बारे में जानेंगे। देखिए, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ, गंगा नदी महत्वपूर्ण है, इसका उद्गम उत्तराखंड में होता है। इसकी कुल लंबाई 2525 या 2025 25 किलोमीटर है। यमुना नदी का उद्गम उत्तराखंड में होता है, इसकी कुल लंबाई तेरह सौ चौरासी किलोमीटर है। घाघरा नदी तिब्बत से उद्गमित होती है, 1080 किलोमीटर लंबाई है। चंबल नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में होता है, इसकी लंबाई नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है। सोन नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में है, 780 किलोमीटर लंबी नदी है। रामगंगा का उद्गम उत्तराखंड में है और ये छः सौ छियानवे किलोमीटर है। दोस्तों, राप्ती नदी का उद्गम नेपाल में होता है, इसकी कुल लंबाई 640 किलोमीटर। बेतवा नदी मध्य प्रदेश में इसका उद्गम है, 590 किलोमीटर लंबी है। गोमती नदी का उद्गम उत्तर प्रदेश में होता है और ये 940 किलोमीटर है। केन नदी मध्य प्रदेश में है, 427 किलोमीटर लंबी ये नदी है। टोंस मध्य प्रदेश से निकलती है, दो सौ चौंसठ किलोमीटर लंबी है। और शारदा नदी उत्तराखंड से उद्गमित होती है, इसकी लंबाई 350 किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलों के बारे में जान लेते हैं। ये एक महत्वपूर्ण चार्ट है। कीठम या सूर सरोवर झील ये आगरा में है, गौर झील रामपुर में, सुरहा ताल बलिया में, करेला ताल जो है ये करेला झील लखनऊ में है, बड़ा ताल शाहजहाँपुर में और समसपुर झील रायबरेली में है। बरुआ सागर झांसी में, राधा कुंड मथुरा में, कुंद्रा समुंदर उन्नाव में, बलहा पारा कानपुर में, मदन सागर महोबा और देखिए राजा का बांध सुल्तानपुर में, टांडादरी या दरार गर्त मिर्जापुर में है। औंधी ताल आपका ये वाराणसी में स्थित झील है। बेला सागर कृत्रिम झील महोबा में है। मोती झील कानपुर शहर में, चित्तौरा झील बहराइच, रामगढ़ ताल गोरखपुर में, दरवन झील अंबेडकर नगर और शेखा झील अलीगढ़ में स्थित है। गंगा नदी के बाद आइए यमुना नदी से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को जानते हैं। दोस्तों, यमुना नदी का जो उद्गम है वो बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमनद से होता है। यमुना नदी उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में बहती है। यमुना नदी उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, शामली, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा, आगरा, इटावा, औरैया, जालौन, हमीरपुर, बांदा, फतेहपुर और प्रयागराज जिलों से होकर बहती है।
चंबल नदी यमुना नदी से इटावा के पास मिलती है। बेतवा नदी यमुना नदी से हमीरपुर के निकट मिलती है और बांदा में भोजहा के निकट यमुना नदी से केन नदी मिलती है। अभी अभी हमने उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलें और तालों के बारे में पढ़ा है, तो यहाँ पर इस मैप के माध्यम से आइए देख लेते हैं प्रमुख झीलों की अवस्थिति के बारे में। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, शुक्रताल ये मुजफ्फरनगर में स्थित है। इसके अलावा गौर झील रामपुर जनपद में, लीलौर झील बरेली में, फुलहर झील पीलीभीत में, बड़ा ताल शाहजहांपुर में और आप देखिए लाख झील, बहोसी ताल और देवरिया ताल ये आपका कन्नौज जनपद में है। इसके अलावा आप देखिए करेला झील लखनऊ में है, चित्तौरा झील बहराइच में है और गोंडा में पार्वती अर्गा ताल है। दरवन झील आपका अंबेडकर नगर में है, बखिरा झील संत कबीर नगर में और रामगढ़ ताल गोरखपुर में है। राजा का बांध और राजा का बांध और भोजपुर ताल ये आपके सुल्तानपुर में स्थित हैं। औंधी ताल वाराणसी में है। मिर्जापुर में टांडा दरी ताल और सिरसी जलाशय हैं। सोनभद्र में गोविंद वल्लभ पंत सागर ये कृत्रिम झील स्थित है। इसके अलावा बेती ताल, बेती झील आपका प्रतापगढ़ में है। समसपुर झील और बिसैधा ताल रायबरेली में है। मोराई ताल फतेहपुर में है। बेला सागर झील और मदन सागर महोबा जनपद में है। बरुआ सागर और लक्ष्मी ताल ये झांसी में, मोती झील कानपुर नगर में, नवाबगंज झील और कुंदरा समुंदर ये उन्नाव जनपद में है। इसके अलावा आप देख लीजिए कीठम झील सूर सरोवर ये आगरा में है। नोह झील मानसी गंगा कुंड ताल राधा और श्याम झील ये मथुरा में है। सागर ताल बदायूं में और रामताल ये आपका मेरठ जनपद में स्थित है। दोस्तों देखिए उत्तर प्रदेश में यमुना नदी बृहद चाप का निर्माण करती है और उत्तर प्रदेश के मथुरा, वृंदावन, आगरा, इटावा, कालपी, हमीरपुर और कौशाम्बी ये यमुना नदी के किनारे स्थित प्रमुख नगर हैं। रामगंगा नदी के बारे में जानते हैं तो रामगंगा नदी का उद्गम हिमालय की दूधा टोली श्रेणी पौड़ी गढ़वाल से होता है। रामगंगा नदी कार्बेट नेशनल पार्क से होकर बहती है और रामगंगा नदी कालागढ़ उत्तराखंड निकट बिजनौर जिला उत्तर प्रदेश से मैदानी भागों में प्रवेश करती है। शारदा नदी के बारे में जानते हैं तो शारदा नदी का उद्गम कुमाऊं हिमालय के मिलाम ग्लेशियर से होता है। प्रारंभ में इसे काली गंगा या गौरी गंगा के नाम से जाना जाता है। शारदा नदी पीलीभीत और नेपाल की सीमा का निर्धारण करती है। शारदा नदी ब्रह्मदेव के निकट मैदानी भाग में प्रवेश करती है और सांप की भांति टेढ़े मेढ़े मार्ग से होकर प्रवाहित होने वाली नदी शारदा नदी है। शारदा और संग शारदा और घाघरा नदी का संगम बहराम घाट के निकट होता है।
घाघरा नदी के बारे में जानें तो घाघरा नदी का उद्गम माप चाचुंगो हिमनद तिब्बत से होता है। घाघरा नदी की सहायक नदियों में करनाली, सिख, टीला, सेटी, बेरी, राप्ती और छोटी गंडक हैं। दोस्तों, घाघरा नदी को सरयू नदी के नाम से भी जाना जाता है। अयोध्या सरयू नदी के किनारे स्थित है। 1080 किलोमीटर प्रवाहित होने के बाद ये नदी छपरा बिहार के निकट गंगा नदी से मिलती है। एक महत्वपूर्ण नदी राप्ती नदी है। राप्ती नदी का उद्गम रुकुमकोट नेपाल है। राप्ती की प्रमुख सहायक नदी रोहिणी है। राप्ती और घाघरा नदियों का संगम देवरिया में बरहज नामक स्थान पर होता है। चंबल नदी दोस्तों, तो चंबल नदी का उद्गम जानापाव पहाड़ी महू मध्य प्रदेश में होता है। चंबल की प्रमुख सहायक नदियों में काली सिंध, पार्वती और बनास हैं। चंबल नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश राज्यों की सीमा निर्धारित करती है। और चंबल नदी पर बनाए गए प्रमुख बांधों में गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर बांध हैं। चंबल नदी अपने अवनलिका अपरदन और बीहड़ों के लिए प्रसिद्ध है। चंबल नदी उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में यमुना में मिल जाती है। यानी चंबल जो है, अभी आपने देखा भी है कि ये यमुना की महत्वपूर्ण सहायक नदी है। बेतवा नदी के बारे में जान लें तो बेतवा नदी का उद्गम कुमरा गांव रायसेन मध्य प्रदेश से होता है। बेतवा नदी उत्तर प्रदेश के झांसी, औरैया, जालौन और हमीरपुर जिलों से होकर बहती है। ये नदी हमीरपुर के समीप यमुना नदी में मिलती है। इसका संस्कृत नाम वेत्रवती है। बेतवा नदी पर निर्मित राजघाट बांध के जलाशय को रानी लक्ष्मीबाई सागर के नाम से जाना जाता है। केन नदी, तो केन नदी का उद्गम कैमूर पहाड़ियों से होता है। इसे कर्णावती उपनाम से भी जाना जाता है। केन नदी और यमुना नदी का संगम भोजहा बांदा के निकट होता है। सोन नदी के बारे में जानते हैं तो सोन नदी उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर और सोनभद्र जिलों से होकर प्रवाहित होती है। सोन की सहायक नदियों में रिहंद नदी, कन्हर नदी, उत्तरी कोयल आदि नदियां हैं। आइए गोमती नदी के बारे में जानते हैं तो गोमती नदी का उद्गम उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले की फुलहर झील, जिसको गोमल ताल झील कहते हैं, वहाँ से होता है। और गोमती नदी उत्तर प्रदेश के दोस्तों पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, सुल्तानपुर और जौनपुर जिलों से होकर प्रवाहित होती हुई गाजीपुर जिले में गंगा नदी से मिल जाती है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, सुल्तानपुर और जौनपुर नगर गोमती नदी के किनारे स्थित हैं। गोमती नदी की विभिन्न सहायक नदियां गचाई, सई, जोमकाई, बरना, चूहा, सरयूगिरी, कल्याणी और कथना हैं।
टोंस नदी के बारे में आइए जानते हैं। टोंस नदी का उद्गम तारमा कुंड कैमूर श्रेणी मध्य प्रदेश से होता है। टोंस की प्रमुख सहायक नदी बेलन नदी है। टोंस नदी पर कई प्रसिद्ध जलप्रपात स्थित हैं। टोंस और गंगा नदी का संगम सिरसा प्रयागराज में होता है और टोंस नामक एक अन्य नदी जो यमुना में मिलती है उसका उद्गम बंदरपूछ पहाड़ी उत्तराखंड से होता है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती है। अन्य नदियों में आइए जानते हैं, हिंडन नदी यमुना की सहायक नदी है। ये सहारनपुर जिले में ऊपरी शिवालिक से निकलती है। ये गंगा और यमुना के बीच लगभग 400 किलोमीटर तक बहती है। कर्मनाशा नदी जो है वो गंगा की सहायक नदी है। आइए उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांधों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, गोविंद बल्लभ पंत सागर, ये रिहंद बांध, ये रिहंद नदी पर है, ये पीपरी सोनभद्र में है। ओबरा बांध रिहंद नदी पर राबर्ट्सगंज सोनभद्र में है। माता टीला बांध बेतवा नदी पर है ललितपुर में। मूसाखंड कर्मनाशा नदी पर चंदौली में है। जिरगो बांध जिरगो नदी पर मिर्जापुर में स्थित है। अहरौरा बांध गराई नदी पर मिर्जापुर में है। मेजा बांध बेलन नदी पर मिर्जापुर में स्थित है और अधवा बांध जो है ये अधवा नदी पर मिर्जापुर में स्थित है। इसके अलावा देखिए सिरसी बांध बखेर नदी पर मिर्जापुर में, पारीक्षा बांध बेतवा नदी पर झांसी में स्थित है। गढ़वा बांध गढ़वा नदी पर चित्रकूट में है। जामिनी बांध जामिनी नदी पर बनाया गया है, ललितपुर जनपद में है। रोहिणी बांध रोहिणी नदी पर है, ललितपुर जनपद में। शहजाद बांध ये शहजाद नदी पर ललितपुर में है। गोविंद सागर बांध ये शहजाद नदी पर ललितपुर में स्थित है। सजनाम बांध सजनाम नदी पर है ललितपुर में। राजघाट बांध बेतवा नदी पर है, ललितपुर में स्थित है। मौदहा, तो मौदहा बांध ये बीरमा नदी पर हमीरपुर में बनाया गया है। सुकमा डुकमा याद रखिएगा ये बेतवा नदी पर है झांसी में। चंद्रप्रभा बांध चंद्रप्रभा नदी पर चकिया चंदौली में स्थित है। कन्हर, कन्हर नदी पर राबर्ट्सगंज सोनभद्र में स्थित है। और अर्जुन बांध आप जान लीजिए दोस्तों, अर्जुन बांध अर्जुन नदी पर महोबा में स्थित है, महत्वपूर्ण है। अर्जुन बांध अर्जुन नदी पर महोबा में स्थित है। और देखिए सलारपुर बांध करदिया नदी पर महोबा में है और पथराई बांध महत्वपूर्ण है, ये पथराई और सुखनाई नदियों पर झांसी में बनाया गया है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख रामसर आर्द्रभूमि स्थल, लास्ट में हमने कहा था कि उत्तर प्रदेश के प्रमुख रामसर आर्द्रभूमि स्थलों के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के वर्तमान में 10 आर्द्रभूमि स्थल हैं जिनको रामसर आर्द्रभूमि स्थलों में शामिल किया गया है। इसमें से एक 2005 में और इसके अलावा छः रामसर स्थल 2019 में, एक 2020 में और दो रामसर स्थल जो है दो आर्द्रभूमियों को 2021 में रामसर आर्द्रभूमि स्थल के रूप में शामिल किया गया है। तो सबसे पहले देखते हैं बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य, ये संत कबीर नगर में है। इसको रामसर आर्द्रभूमि स्थल उनतीस छः दो हज़ार इक्कीस को नामित किया गया है। हैदरपुर आर्द्रभूमि ये मुजफ्फरनगर और बिजनौर में स्थित है, ये तेरह अप्रैल 2021 को नामित हुआ। सूर सरोवर आगरा में है, 21 अगस्त 2020 को। पार्वती अर्गा पक्षी विहार गोंडा में है, दो बारह दो हज़ार उन्नीस को। समान पक्षी विहार मैनपुरी में है, दो बारह दो हज़ार उन्नीस। इसके अलावा समसपुर पक्षी विहार दोस्तों ये रायबरेली जनपद में है, तीन दस दो हज़ार उन्नीस को। सांडी पक्षी विहार हरदोई में है, 26 सितंबर 2019 को नामित किया गया। नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव में है, 19 सितंबर 2019 को। सरसई नवार झील ये इटावा में है, उन्नीस नौ दो हज़ार उन्नीस को। और ऊपरी गंगा नदी ब्रिज घाट से नरोरा विस्तार, ये जो है ये नरोरा बुलंदशहर यहाँ पर स्थित है। 8 नवंबर 2005 को इसको रामसर आर्द्रभूमि स्थल घोषित किया गया था। तो ये उत्तर प्रदेश के 10 प्रमुख रामसर आर्द्रभूमि स्थल हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो उत्तर प्रदेश राज्य विशेष अध्ययन से संबंधित महत्वपूर्ण परीक्षाओं के लिए उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां, झीलें, बांध और उत्तर प्रदेश के प्रमुख रामसर आर्द्रभूमि स्थलों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और जानकारी जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इनको तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।